बॉलीवुड के दबंग यानी salman khan के फैंस के लिए एक बड़ी खुशखबरी जो कि सामने आ रही है। आपको बता दें कि salman khan अपनी फिल्म टाइगर की फ्रेंचाइजी यानी Tiger 3 के लिए जल्द ही शूटिंग को शुरू करने वाले हैं। और आखिरकार इस फिल्म की क्या स्टोरी होगी, साथ ही साथ आपको बता दें कि salman khan आखिरकार कहां पर शूट करेंगे इस फिल्म के सीन्स को। ये एक सुपर एक्शन फिल्म होने वाली है और salman khan की जो फिल्में हैं टाइगर फ्रेंचाइजी की, जिसमें सबसे पहले आई थी ek tha tiger, फिर आई थी टाइगर जिंदा है और अब Tiger 3 आने वाली है। आपको बता दें कि इस फिल्म की शूटिंग को वो मार्च मंथ में शुरू करेंगे, यानी होली के बाद वो अपनी इस फिल्म की शूटिंग को शुरू कर देंगे। साथ ही साथ इस फिल्म की शूटिंग को वो दुबई में शूट करेंगे। जी हाँ, आपको बता दें कि salman khan भी अब शाहरुख खान की राह पर क्या चल पड़े हैं, क्योंकि किंग खान जो है अपनी फिल्म पठान की शूटिंग को वो दुबई में कर रहे हैं। और आखिरकार अब ये एक ट्रेंड चल गया है, क्योंकि पैंडेमिक का टाइम है तो ज़्यादा दूर जा नहीं सकते, तो दुबई एक ऐसा, एक ऐसी कंट्री, एक ऐसा देश जहां पर अच्छे सीन्स, अच्छे सुपर एक्शन सीन्स को क्रिएट किया जा सकता है। तो salman khan जो है वो भी दुबई चल पड़ेंगे और Tiger 3 की शूटिंग को वो करेंगे। साथ ही आपको बता दें कि, अ, salman khan जो कि जिन्होंने हाल ही में अपनी फिल्म राधे की शूट को ख़त्म किया था और इस साल ईद पर वो फिल्म आपको देखने को मिलेगी। बात करें वो अभी बिजी हैं अपनी फिल्म अंतिम के लिए। अंतिम की शूटिंग में काफ़ी ज़्यादा बिजी हैं और अंतिम की शूटिंग को वो बहुत जल्द ही ख़त्म कर लेंगे। उसके बाद वो अपनी फिल्म Tiger 3 के लिए शुरू हो जाएंगे और दुबई के लिए निकल जाएंगे। आपको ये भी बता दें कि salman khan जो हैं, अ, उनका जो रोल होगा इसमें वो एक रॉ एजेंट होंगे, जै-, जैसे कि ऑलरेडी जो टाइगर फ्रेंचाइजी में जो उनका रोल है, और अविनाश सिंह राठौर के नाम से उनका नाम आएगा और जिसमें वो एक रॉ एजेंट का रोल को प्ले करेंगे। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। और salman khan जो है शाहरुख खान की तरह वो भी पठान जैसे फिल्म की शूटिंग शाहरुख खान कर रहे हैं दुबई में, वैसे ही salman khan भी अपने फिल्म के लिए रेडी हैं और दुबई में अच्छे सुपर एक्शन सीन्स को वो क्रिएट करेंगे। इस बार कुछ अलग ही तरह का मजा आने वाला है, यानी ये फिल्म जो है कयास लगाए जा रहे हैं कि इस फिल्म को साल 2022 में रिलीज किया जाएगा। सो, आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी ही मजेदार अपडेट्स के लिए।